एक अच्छी बॉडी और हेवी मसल्स हर लड़के का सपना होता है और आजकल 15-16 साल के बच्चे भी gym जाके घंटों पसीना बहाते हैं। आपको बता दूं कि हमारे खाने से मिलने वाले हेल्थी न्यूट्रिएंट्स को पानी ही मसल्स तक पहुंचाता है कि हमारे शरीर के मसल्स के टिश्यू तभी बनते हैं। याद रखना, जिंदगी से फाइट और हर रोज अच्छी डाइट ये कभी भी कम नहीं होनी चाहिए। अगर आप अच्छी डाइट ले रहे हैं, अच्छी एक्सरसाइज कर रहे हैं और अच्छी नींद ले रहे हैं, लेकिन रेगुलर वीर्यनाश कर रहे हैं, तो बहुत कम संभावना है कि आपकी बॉडी बनेगी। Hello everyone, welcome to motivationforyou, mentor of thousands of peoples. हर इंसान चाहता है कि उसकी अच्छी स्ट्रॉन्ग बॉडी हो, अच्छे मसल्स हो, पर क्या करे, बॉडी नहीं बनती है। तो जितने भी दुबले पतले लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, तो बस पांच मिनट में आपको सारे सवालों का जवाब मिलने वाला है। शायद आपको ये बात पता नहीं होगी कि बाल्यावस्था के बाद जब कोई इंसान जवानी में प्रवेश करता है तो उसकी मसल्स ग्रोथ चार गुना तेजी से होती है। मतलब सोलह से चौबीस साल के बीच की उम्र में अगर कोई बच्चा अपनी बॉडी पे ध्यान देना शुरू कर दे तो उसकी बॉडी किसी एथलीट से कम नहीं होगी। हमारे आयुर्वेद में भी पच्चीस साल की उम्र तक brahmacharya का पालन करने की सलाह दी जाती है। प्राचीन भारत में पच्चीस साल की उम्र तक हर लड़के को गुरुकुल आश्रम में रह के शिक्षा दीक्षा दी जाती थी। पच्चीस की उम्र के बाद उसे गृहस्थ जीवन पालन करने की अनुमति मिलती थी। लेकिन आज हर किसी के हाथ में मोबाइल और इंटरनेट है। स्कूल से लेके कॉलेज तक का हर लड़का गंदी चीजों से बस एक कदम दूर है। आपको जान के हैरानी होगी कि दुनिया में सबसे ज्यादा गंदे वीडियोस भारत, पाकिस्तान और बांग्लादेश में देखे जाते हैं। जिस उम्र में करियर, हेल्थ और ध्यान करना चाहिए, उस उम्र में बच्चे मैथुन करके अपनी जिंदगी को नरक बना रहे हैं। सुबह होते ही चाय की दुकानों पे दिखाई देने वाली युवाओं की भीड़ इस बात का प्रूफ है कि भारत के नब्बे परसेंट युवा आगे चल के हेल्थ से जुड़ी बड़ी बड़ी समस्याओं का सामना करने वाले हैं। अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा है, वक्त है संभल जाने का। अगर आपके पास gym जाने का टाइम नहीं है, अगर आपके पास अच्छी डाइट लेने के लिए पैसे नहीं है, तो आज का वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। इस वीडियो में आपको घर पे बॉडी बनाने के ऐसे टिप्स बताने वाला हूँ जिन्हें अगर तीन महीने तक फॉलो किया तो फर्क अपने आप दिखने लगेगा। सबसे पहली चीज है पाचन तंत्र की मजबूती। जब तक पाचन तंत्र ठीक से काम नहीं करेगा तब तक सारी चीजें बेकार है। चाहे आप कितनी भी एक्सरसाइज कर लो, चाहे आप कितनी भी अच्छी डाइट ले लो, अगर डाइजेशन सिस्टम सही नहीं है तो बॉडी को कुछ भी खाया पिया नहीं लगेगा। इसीलिए सबसे पहले अपने डाइजेशन सिस्टम पे काम करो। सुबह सुबह उठ के योग, प्राणायाम और पाचन तंत्र मजबूत करने वाली एक्सरसाइजेस करो। बड़े बड़े सफल इंसान, बड़े बड़े योग गुरु, सोशल मीडिया और हर जगह लोग आपसे मन को शांत रखने की सलाह देंगे, लेकिन जब तक पेट सही नहीं होगा आपका मन हमेशा भारी रहेगा। इसलिए मेंटली प्रिपरेशन से पहले फिजिकल स्ट्रोंग होना जरूरी है। जब एक बार पाचन तंत्र मजबूत होगा तो मन अपने आप हल्का होने लगेगा। अगली चीज है वर्कआउट। जब एक बार पाचन तंत्र मजबूत हो जाएगा तो खाया पिया शरीर को लगने लगेगा और ऐसे में बारी आती है वर्कआउट की। एक बात को बहुत अच्छी तरीके से जान लेना, अपने दिमाग में डाल लेना, अगर ज्यादा खाने पीने से आपकी बॉडी बननी होती तो अभी तक बन जाती। वर्कआउट के बिना बॉडी बनाना लगभग इम्पॉसिबल है। आप उल्टा सीधा खा पीकर अपना वजन तो बढ़ा सकते हैं, लेकिन एक अट्रैक्टिव और आकर्षक बॉडी वर्कआउट से ही बनेगी। अगर आपको वर्कआउट के बारे में ज्यादा कुछ पता नहीं है तो सबसे पहले तीन चीजों से शुरुआत करनी है: पुशअप्स, पुलअप्स और स्क्वाट्स। पहले दिन 10 पुशअप्स लगाने, 10 पुलअप और स्क्वाट्स जितने आप लगा सकते हैं। तीन सेट पूरे करने हैं इनके। आजकल 10 में से 5 यंग लड़के दुबले पतले शरीर की समस्या से गुजर रहे हैं। ऐसे लोगों का बहुत खाने पीने के बावजूद भी वजन नहीं बढ़ता। बहुत से लोग उल्टे सीधे प्रोटीन पाउडर खा के बॉडी तो बना लेते हैं, लेकिन जैसे ही वो सप्लीमेंट लेना बंद करते हैं उनका शरीर वापस से दुबला पतला हो जाता है। ऐसे में अगर आप या आपकी फैमिली में कोई बहुत दुबला पतला है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा सेहत किंग। सेहत किंग का आयुर्वेदिक फॉर्मूला आपके पाचन सिस्टम को बहुत स्ट्रॉन्ग करता है, जिससे शरीर में खाया पिया लगने लगता है और नया खून बनता है। सेहत किंग में मौजूद जड़ी बूटियां आपके वजन को बढ़ाने में हेल्प करती है और सिर्फ 15 से 20 दिनों के अंदर ही आपको फर्क दिखने लग जाता है। इस प्रोडक्ट की सबसे खास बात यह है कि जब एक बार आपका वजन बढ़ जाएगा और शरीर बिल्कुल फिट बन जाएगा तो आप इसे लेना बंद कर सकते हैं। सेहत किंग के अंदर अश्वगंधा, सिंघाड़ा, सफेद मुसली, सतावरी, काली मुसली, काला तिल, अमलाकी, ऐसी बहुत सारी जड़ी बूटियों का मिश्रण है इसमें। ये प्रोडक्ट 100% नेचुरल है और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। एक बार ट्राई करके देखो, फर्क अपने आप दिखने लगेगा। मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दी है और आप हेल्पलाइन नंबर पे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। एक अच्छी बॉडी और हेवी मसल्स हर लड़के का सपना होता है और आजकल 15-16 साल के बच्चे भी gym जाके घंटों पसीना बहाते हैं। लेकिन एक बहुत बड़ी गलती जो बहुत सारे लोग करते हैं वो है पानी कम पीना। हमारे शरीर को एक लिमिट मात्रा में पानी की जरूरत पड़ती है और उतना पानी हमारे शरीर को मिलना बहुत जरूरी है। अगर बॉडी में उससे कम पानी होगा तो मसल्स ग्रोथ तो भूल ही जाइए। बॉडी मसल्स गेन करने के लिए शरीर में पानी की सही मात्रा का होना बहुत जरूरी है। मसल्स गेन के लिए एक दिन में कम से कम 10-12 गिलास पानी पीना बहुत जरूरी है, क्योंकि हमारे शरीर की ये डेली नीड होती है। वही अगर मसल्स गेन करना है और मसल्स को फ्लेक्स करना है तो पानी पीना बहुत जरूरी है, क्योंकि पानी आपके मसल्स गेन करने और एक अच्छी बॉडी बनाने में काफी हेल्प करता है। आपको बता दूं कि हमारे खाने से मिलने वाले हेल्थी न्यूट्रिएंट्स को पानी ही मसल्स तक पहुंचाता है। इसके अलावा पानी हमारे शरीर को डिहाइड्रेट होने से भी बचाता है। वर्कआउट के बाद ज्यादा से ज्यादा पानी पीना है, क्योंकि ये मसल्स बनाने के दौरान हमारे शरीर में पानी की कमी नहीं होने देता। आपको बता दूं कि हमारे शरीर के मसल्स के टिश्यू तभी बनते हैं जब हमारे शरीर में लगभग 75% पानी होता है। बॉडी बनाते समय ये बात हमें ध्यान में रखनी है कि मसल्स को हाइड्रेट रखने, उनको मजबूत बनाने, एनर्जी लेवल को बरकरार रखने के लिए पानी पीना बहुत जरूरी है। मतलब अगर आपका वजन 50 किलो से ज्यादा है तो डेली 2 लीटर से ज्यादा पानी पीना तो बनता ही है। अगली चीज है डाइट। याद रखना, जिंदगी से फाइट और हर रोज अच्छी डाइट ये कभी भी कम नहीं होनी चाहिए। एक अच्छा शरीर तभी बनता है जब हम एक अच्छी डाइट लेते हैं। डाइट से यहाँ मतलब पेट भर के खाने से नहीं है, क्योंकि पेट भरने के लिए मार्केट में बहुत से फूड आइटम्स आते हैं। यहाँ बात हो रही है ऐसे फूड्स की जो आपके शरीर को फायदा पहुंचाते हैं और बेमतलब का फैट नहीं जमाते। आपके शरीर में जाने वाला हर फूड आपके शरीर को फायदा तभी पहुंचाता है जब इस बात का हिसाब लगाया जाए कि एक अच्छी बॉडी बनाने के लिए क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। इस लॉजिक को समझ जाएंगे तो घर पे आसानी से बॉडी बन जाएगी। हमारे शरीर को डेली बेसिस पर एक लिमिटेड कैलोरीज की जरूरत होती है और हमारे फिजिकल वर्क के हिसाब से वही कैलोरीज बर्न भी होती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि पूरे दिन में हम जो कुछ भी खाते हैं वो पूरे एक दिन में ही वसूल हो जाता है। अगली चीज है रेस्ट। हमारा शरीर एक मशीन की तरह है और हमारे शरीर के सभी ऑर्गन्स उस मशीन के पार्ट्स है जो कभी ना कभी थकते जरूर है, एक अच्छी बॉडी बनाने के लिए शरीर का आराम करना बहुत जरूरी हो जाता है। एक सेहतमंद शरीर के लिए रोजाना कम से कम छह घंटे की नींद लेना बहुत जरूरी होता है। इसीलिए समय पे आराम करना और रात को समय पे सोना, ये चीजें आपको जरूर करनी चाहिए। अगली चीज है योगा। अच्छी डाइट, अच्छा वर्कआउट के साथ साथ योग प्राणायाम भी करना है, क्योंकि हमें फिजिकली स्ट्रोंग होने के साथ साथ मेंटली स्ट्रोंग भी होना होता है। अगर इस उम्र में अपने दिमाग को कंट्रोल करना सीख लिया तो आप आगे चल के एक बहुत ही अच्छे लीडर बनेंगे। महेंद्र सिंह धोनी इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है। अब बात आती है कि क्या नहीं करना है। ये बात तो क्लियर है कि क्या क्या करना है, लेकिन कुछ ऐसी बातें होती है जिनसे दूर रहना बहुत जरूरी होता है। अगर आप अच्छी डाइट ले रहे हैं, अच्छी एक्सरसाइज कर रहे हैं और अच्छी नींद ले रहे हैं, लेकिन रेगुलर वीर्यनाश कर रहे हैं, तो बहुत कम संभावना है कि आपकी बॉडी बनेगी। रेगुलर मैथुन करने से आपकी एनर्जी का लेवल बहुत नीचे चला जाता है और फिर आप थके हारे होके सुबह देर तक सोते रहते हैं, धीरे धीरे एक्सरसाइज करना कम कर देते हैं और फिर यही से आपका पतन होना शुरू हो जाता है।